अब सरकार आपके महले में जाकर पूछेगी कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है आप किस तरह की नौकरी चाहते हैं और कहा नौकरी करना चाहते हैं आप अपनी पसंद के जौब से जुड़ी सभी जानकारी सरकार की एजनसी को दें और उसके बाद आपके लिए जौब सर्च की जिम्मदारी उनकी होगी कि ट्रेइनिंग दी जा रही है ट्रेइनिंग के बाद प्रोफेशनल्स को लोगों के बीच भेजा जा रहा है ये प्रोफेशनल बेरोजगार युवाओं के पास जाकर पहले तो उन्हें नैशनल करियर पोर्टल पर रजिस्टर करेंगे फिर उनकी कॉलिफिकेशन के इंटरव्यू फिक्स करवाएंगे, कॉंसलिंग भी करवाएंगे, बायोडेटर बनाना भी सिखाएंगे, ये प्रोफेशनल्स आपको ये भी बताएंगे कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए, कोर्स के लिए आपको फाइनेंशल हेल्प कैसे मिलेगे, इसके लिए भी ये इंडस्री बोडी और प्राइविट कंपनियों से भी टाइप किया है ड्रॉप बॉक्स भी लगवाए गया है और पोस्ट ओफस से टाइप किया गया है जिन रिमोट एरिया में इंटरनेट की सुविधा नहीं है वहाँ लोगों की बायोडेटा डिपार्टमेंट अफ पोस्ट के जरिये कमपनियों तक पहुँचाए जा रहे हैं अब ये मॉडरन सेंटर उनक इलाखों में जाकर बायोडेटा ठीक करवाएंगे कमपनियों से सीधा संपर करेंगे और वहीं आपका इंटरव्यू भी करवाएंगे सरकार मॉडरल करियर सेंटर के जरिये डिजिटल ट्रांजेक्शन का टार्गेट भी हासिल करना चाहती है प्रोफेशनल्स घर-घर जाकर लोगों को डिजिटल पेमेंट की बारी कियां सिखाएंगे वॉलट यूज करने की ट्रेनिंग देंगे साथ ही डेबिट कार्ट क्रेडिट कार्ट से शॉपिंग करने की भी ट्रेनिंग दी जाएगी मोबाइल बांकिंग से जुड़ी जानकारियां लोगों को देंगे देश के हट छोटे से छोटे इलाके में मौडल करियर सेंटर खोले जाएगे दिल्ली से प्रकाश प्रेदर्शी के साथ ब्यूरो रुपोर्ट जी मीडिया